Hello dear students, what is democracy and why democracy का लास्ट ट्यूटोरियल पार्ट है और इस ट्यूटोरियल में हम जो इसमें डिफरेंट Cartoonns दिए गए हैं उनको हम स्टडी करने चल रहे हैं। और इसमें जो आप साइड में करेक्टर्स देखते हैं उनके बारे में इस बुक में कुछ लिखा गया है। शायद आप उन्हें अवॉइड करते होंगे, लेकिन मैंने ज़रूर पढ़ा है इसको और इसमें उन करेक्टर्स के बारे में लिखा भी गया, उसका मकसद भी बताया गया है। तो देखिए यहाँ पे जैसे लिखा मुन्नी है, उन्नी है, तो ये करेक्टर्स इन्हें डिज़ाइन किया है जो कार्टूनिस्ट मिस्टर इरफान खान ने, कार्टूनिस्ट इरफान खान। और ये समय समय पर आपको बुक में चैप्टर में अपीयर होते नजर आएंगे और तरह तरह के ऑल काइंड्स ऑफ क्वेश्चन से पूछेंगे आपसे। मतलब कुछ इम्पिश होंगे, इरेलीवेंट होंगे, मतलब कुछ शरारती अनइम्पॉर्टेंट से बेतुके सवाल आपको लगेंगे, बड़े बेसुर पैर के सवाल लगेंगे, ऐसा लगेगा ये भी कोई क्वेश्चन है, यानी आपको लगेगा इसका तो आंसर ही इम्पॉसिबल है। लेकिन ये नेचुरल है कि जब भी हम टेक्स्ट मैटर को बुक में पढ़ेंगे, टीचर आपको एक्सप्लेन करेगा, तो तरह तरह के क्वेश्चन आपके मन में आएंगे। तो वो क्वेश्चंस कहीं ऐसे ना लगे कि जो भी फ़नी क्वेश्चंस उनके दिमाग में आते हैं तरह तरह के, वो नेचुरल हैं और स्टूपिड क्वेश्चंस नहीं है। ये स्टूडेंट्स को लगना चाहिए जो क्लास में बैठ के और इस चैप्टर को स्टडी कर रहे होंगे, और उनके अंदर ये हिम्मत होनी चाहिए कि जब बगल में बुक में इस तरह के क्वेश्चंस दिए हैं तो नेचुरल है कि हम इस तरह के क्वेश्चंस क्लास में पूछ सकते हैं। तो जो भी आपको डिफरेंट विजुअल्स मिलेंगे, Cartoonns मिलेंगे और जो इन्फॉर्मेशन उनसे रिलेटेड दी गई होगी, हमें उसके अंदर जो दिए गए मैसेज को समझना है और स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व करना है कि वो उस मैसेज को पढ़ें, समझें और एनालाइज करें। मतलब जो भी टेक्स्ट मैटर हम पढ़ रहे हैं उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस मन में आते हैं उनमें डिस्कस करना है। यानी सीधी सी बात है कि जो स्टूडेंट्स की जो इमेजिनेशंस हैं उसको एक्सपेंड करना है बियॉन्ड आवर ओन कंट्री। मतलब जब हम कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो उसे अपने देश के अलावा क्या दुनिया में कहीं और भी वो टॉपिक्स अप्लाई होते हैं कि नहीं, वो भी हमें समझना है। एक टीचर की ड्यूटी बनती है कि वो उन्हें इन्वॉल्व करे। सो, मैं इस ट्यूटोरियल में आपको इन्वॉल्व करता हूँ, क्वेश्चंस देता हूँ, कहता हूँ कमेंट बॉक्स में लिखो आप, और ख़ुद भी जो मुझे समझ में आता है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो हम चलते हैं Cartoonns की तरफ और सबसे पहले हम अपने कार्टून को पिकअप करेंगे। ये जो बगल में मुन्नी उन्नी वगैरह दी गई हैं इनको भी हम कवर करेंगे, बट शॉर्ट शॉर्ट में। और हमने वेबसाइट्स पे हर कार्टून को एक्सप्लेन करके मैटर अपलोड किया हुआ है, वहाँ भी जाके स्टडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये मुन्नी उन्नी कौन है, कुछ भी हो, दोनों में से कोई एक है। I have heard different version democracy is of the people, यानी कि हमने ये भी पढ़ा है कि democracy for the people, of the people की जगह ऑफ यानी जनता से दूर, फॉर द पीपल मतलब वही जनता से दूर, और बाय द पीपल। तो यहाँ पे देखिए इसको डिस्टॉर्टेड कर दिया गया है। और फिर एक क्वेश्चन करती है कि हम इसे एक्सेप्ट क्यों नहीं करते कि हाँ ये सही है। मतलब यहाँ पर जो भी अपने पेरेंट्स से या अपने आसपास लोगों को बात करते सुनती होगी तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन उसके मन में आता है कि लोकतंत्र जो है वो लोगों की इच्छाओं को पूरा नहीं करता, बल्कि लोकतंत्र लोगों से दूर नज़र आता है। मीन्स कि जो लीडर्स हम चुनकर भेजते हैं वो वो काम नहीं करते हैं, हमारी अपेक्षाओं पे, हमारे एक्सपेक्टेशंस पे, मतलब वोटर्स के एक्सपेक्टेशंस पे खरे नहीं उतरते हैं। तो वहाँ पर ये बात लागू होती है जो लड़की पूछ रही है, और इसमें कोई गलत नहीं है, बिकॉज कभी-कभी कहते भी हम लोग कि डेमोक्रेसी में लोग फ्रीडम का नाजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं, करप्शन देखने को मिलता है और लोग लोकतंत्र में जो भी प्रॉमिस करते हैं उन्हें पूरा नहीं करते। इसके बाद आगे जो दिया गया है कार्टून देखते हैं क्या है। हाँ, ये बहुत अच्छा कार्टून है और इसमें जो मैसेज दिया गया वो ये है, this cartoon was drawn when elections were held in Iraq. तो इराक में इलेक्शंस हुए थे और in the presence of US and other foreign powers. तो मैं भी आपको बताऊंगा इसके बारे में। तो आप इस कार्टून को देखकर आप क्या सीखते हैं, क्या समझते हैं कि कार्टून क्या कह रहा है और यहाँ पे जो डेमोक्रेसी है वो इस तरह से क्यों लिखी गई है जैसा इसमें दिखाया गया है। देखिए, अगर हम इराक की बात करें तो लगभग 1958 से लेकर 2003 तक ये कहीं ना कहीं डिक्टेटर्स और मिलिट्री गवर्नमेंट्स के कब्जे में ही रहा। और इसी में आता है सद्दाम हुसैन का जो रूल है एक डिक्टेटर के तौर पे 1979 से लेके और 2003 तक। बाद में वहाँ पे गल्फ वार होता है और बाद में एक और वॉर में सद्दाम हुसैन को पकड़ा जाता है। बाद में वो 2006 में एक्सिक्यूट भी कर दिए जाते हैं, मतलब फांसी पर चढ़ा दिए जाते हैं। और 2005 में वहाँ पे चुनाव होता है। तो जो यूएस यानी जो नाटो की जो फोर्सेस थी, तो यूएस उनकी जो अलाइड यानी उनके दो मित्र देश थे उनके साथ में, तो वो मिलकर आक्रमण करते हैं और यही वजह है कि यहाँ पे यूएस लिखा गया है, US and other foreign powers. तो 2003 में सद्दाम को आउट किया जाता है और उसके बाद वहाँ पर 2005 में चुनाव कराए जाते हैं, डेमोक्रेटिक इलेक्शंस। तो चूँकि ये इलेक्शंस मिलिट्री के प्रेजेंस में होते हैं, आप यूएस आर्मी के सोल्जर्स इन्हें आप कह सकते हो, और ये ज़बरदस्ती इसे इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब forcibly they are trying to install democracy there. और ये एम जो बड़ा बड़ा है, ये एम इसी मिलिट्री एफर्ट्स के लिए यहाँ पर आया है कि यहाँ पे जो डेमोक्रेसी है वो सेना के द्वारा, आर्म फोर्सेस के द्वारा इस्टेब्लिश की जा रही है, मतलब they are bringing it in Iraq. जो डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक प्रयास हैं वो यहाँ पर आर्म फोर्सेस की वजह से हो रहे हैं, मतलब military. That is why M is written like it here कि डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी भूमिका, सबसे बड़ा रोल यहाँ पर इराक में मिलिट्री प्ले कर रही है। बाकी आप वेबसाइट पे आपको टेक्स्ट मैटर मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप स्टडी कर सकते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं तो यहाँ पर हमें कार्टून मिलता है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग कार्टून है। और देखिए यहाँ पर सीरिया लिखा गया है जो कि एक वेस्ट एशियन कंट्री है और इसमें बाथ पार्टी का जिक्र आया है। तो बाथ पार्टी और उसके साथ जो, जो उसकी स्मॉल जो अलाइज पार्टीज़ थी, मतलब उसी पार्टी को सपोर्ट करने वाली, तो सिर्फ उन्हीं पार्टीज़ को वहाँ पे शासन करने की इजाज़त थी। Do you think the cartoon could apply to China Max? उसके बाद पूछा गया है कि क्या इस कार्टून में जो भी मैसेज है क्या उसे हम चाइना को अप्लाई कर सकते हैं, मैक्सिको में अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे खासकर जो जो क्राउन है, crown of leaves on democracy, इसका क्या सिग्निफिकेंस है यहाँ पे, तो चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले तो है जो मुकुट है पत्तियों का, क्राउन ऑफ लीव्स, तो ये एक प्रकार से यहाँ पे एक सिंबॉलिक प्रेजेंस दिखा रहा है कि वास्तव में यहाँ पे डेमोक्रेसी मजबूत नहीं है, डेमोक्रेसी की कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं है यहाँ पे, सिग्निफिकेंस नहीं है, बस नाम मात्र की डेमोक्रेसी यहाँ पर है। चूँकि ताज पहनाया गया है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ की जो गवर्नमेंट्स हैं वो इलेक्शंस का सहारा तो लेती हैं, लेकिन वो खुद बनी रहती हैं, वहाँ पर मल्टी पार्टी सिस्टम नहीं है। अब डेमोक्रेसी के लिए मल्टी पार्टी सिस्टम कम से कम दो मजबूत पार्टियों का होना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ यहाँ पे बाथ पार्टी का जिक्र आया तो देखिए बाथ पार्टी को जो अब कहा जाता है वो कहा जाता है कि अरब सोशलिस्ट बाथ पार्टी, और 1947 में इसकी स्थापना की गई थी और इसकी कई देशों में ब्रांचेज हैं। और इसका मतलब यहाँ और, और इस पार्टी का जो गोल है वो है अरब यूनिफिकेशन, मतलब जितने भी अरब कंट्रीज़ हैं वो सब यूनिफाइड हों, कहीं ना कहीं एक पार्टी के शासन के तहत वो चलें। लेकिन ये सीरिया और इराक में तो सफल हो पाई हैं, अपनी गवर्नमेंट्स इन्होंने फॉर्म की इन दो पार्टीज़ ने, क्योंकि सद्दाम हुसैन भी इसी पार्टी का था, लेकिन और किसी देश में सफल नहीं हो पाई। अब देखिए यहाँ पे सिंबॉलिक डेमोक्रेसी क्यों है, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है कि no entry before you fill that form and become a member in Al Baath party. Is that clear? मतलब तुम्हें ठीक ठीक से समझ में आया कि नहीं आया कि अगर जब तक तुम बाथ पार्टी मेंबरशिप नहीं लेती इस पार्टी की, तुम्हें यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाएगा। यानी सिंगल पार्टी यहाँ पे रूल चलता है और उसी पार्टी को सपोर्ट करना है। तो डेमोक्रेसी से सपोर्ट मानने का मतलब ये है कि उस देश में रहने वाले जितने भी लोग हैं वो सिर्फ इसी पार्टी को वोट करें, ऐसे वहाँ पे सिस्टम बनाया गया है। यानी डेमोक्रेसी का मजाक है, क्योंकि डेमोक्रेसी कम से कम किसी कंडीशन पे काम नहीं करती, डेमोक्रेसी किसी की साइड नहीं लेती, डेमोक्रेसी पब्लिक को मौका देती है कि वो चाहे जिस पार्टी की सरकार चुने, जिसको चाहे वोट दें। और यहाँ पे जो दरारें आपको दिखाई दे रही हैं, इसका मतलब ये है कि जो सीरिया है वो उसकी अच्छ-, अच्छी कंडीशन नहीं है, इकोनॉमिक हालत बड़ी जर्जर है। और ये जो आदमी है मिलिट्री ड्रेस पहने हुआ है, इसका मतलब ये है कि बाथ पार्टी एक मिलिट्री डिक्टेटर के हाथ में है और सद्दाम हुसैन एक मिलिट्री डिक्टेटर था और वो ऐसी वर्दी पहना करता था। ज़रा सोचिए अगर इंडिया में इस तरह किया जाए कि सिर्फ एक ही पार्टी को वोट देने के लिए बात किया जाए लोगों को, करप्शन और रिगिंग के जरिए और डर्टी ट्रिक्स के जरिए एक ही पार्टी बार बार शासन में आती रहे, तो क्या उसे हम डेमोक्रेटिक इलेक्शंस कहेंगे? क्या हम कहेंगे कि वहाँ पे डेमोक्रेसी सच में है? नहीं, सत्ता में बदलाव भी ज़रूरी है, दूसरी पार्टी के लोगों को भी सीट मिलनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, आप समझ गए होंगे। ये कार्टून भी बहुत ही अच्छा है। ये तो मैं अपना मीनिंग बता रहा हूँ, आपको भी कुछ समझ में आता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, डिस्कस कर सकते हो। हाँ देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा भूल गया कि क्या हम इसको मैक्सिको में अप्लाई कर सकते हैं और चाइना में अप्लाई कर सकते हैं, तो क्यों नहीं। मैक्सिको में भी आपने देखा था किस प्रकार से जो पीआरआई पार्टी है वो बार बार सत्ता में आ जाती थी, वो सब मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ पूरे इस चैप्टर को पढ़ाते वक्त। और चाइना, चाइना में भी एक ही पार्टी है, यानी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जो चाइना है उसी का शासन रहता है और किसी पार्टी को वहाँ पे शासन करने नहीं दिया जाता। जो पार्टीज़ और हैं भी वो इसी को सपोर्ट करती हैं। और वही स्थिति इस कार्टून में भी दिखाई गई है किस प्रकार से बाथ पार्टी सीरिया पे डोमिनेट करती है सीरिया को। तो it can be applied to China as well as Mexico. अगला कार्टून ये है। अब इसमें देखिए क्या मैसेज दिया गया है।
The cartoon was drawn in the context of Latin America. तो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ के बारे में आप जानते होंगे, खासकर जो दक्षिणी अमेरिका के जितने भी देश हैं वो एक प्रकार से लैटिन अमेरिकन कंट्रीज कहलाती हैं। Do you think it applies to the Pakistan? और इसको देखकर आपको बताना है कि क्या ये पाकिस्तान में अप्लाई होता है, ये सिचुएशन जो है हमको देखने को मिल रही है, ये सिचुएशन पाकिस्तान में। और कुछ कंट्रीज़ के बारे में भी आप सोचिए कि कहाँ पे अप्लाई हो सकता है ये कार्टून। तो पहले मैं समझना पड़ेगा कार्टून क्या क्या रहा है। देखिए इस कार्टून में ये ड्रेस मिलिट्री की है, आप पुलिस फोर्स भी कह सकते हो, but it is a kind of force. लेकिन Democracy को अपने अंडर में रखने का मतलब ये है कि दे हैव हाईजैक Democracy. और ये इस तरह इशारा करता है किस प्रकार से जो मिलिट्री को हमें देखने को मिलते हैं, जो मैं ऑलरेडी इस चैप्टर पढ़ाते वक्त एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि किस प्रकार से चीनी सरकार को उखाड़ फेंकते हैं मिलिट्री के लोग, और कोई ना कोई जनरल है, कोई ना कोई डिक्टेटर वहाँ पे काबिज हो जाता है जो कि नॉन इलेक्टेड लोग होते हैं। और नॉन इलेक्टेड लोग अगर रूल करें तो Democracy नहीं होगी वहाँ पर। ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ चुके हैं क्या कंडीशन Democracy की होती हैं। तो किस प्रकार से Democracy में कब्जा जमा लिया जाता है फोर्स के बल पे, वो उदाहरण हमें पाकिस्तान में भी देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर मैं कुछ उदाहरण दूं, पाकिस्तान में मैंने आपको बताया था तीन बार मिलिट्री को हो चुका है, जिसमें परवेज मुशर्रफ का जिक्र इसी चैप्टर में किया गया है। उसके बाद से तो फिलहाल मिलिट्री को नहीं हुआ, लेकिन वहाँ पे खतरा छाया रहता है। तो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ की बात की गई है तो मैक्सिको भी उसी में आता है, ब्राज़ील है, अर्जेंटीना है, बोलीविया है। बोलीविया में तो लगभग 1971 से लेकर 2019 तक मिलिट्री रूल रहा। ब्राज़ील में 1964 से लेके 1985 तक रहा। लैटिन अमेरिकन कंट्रीज इसमें बड़ी ही बदनाम है। चिली का जिक्र हमने देखा ही था इस चैप्टर में। चिली में अगस्टो पिनोशे जो 1973 में मिलिट्री को के जरिए आते हैं। तो ये मैंने कुछ कंट्रीज़ के एग्जाम्पल भी दे दिए और पाकिस्तान में तो अप्लाई होता ही होता है। और अगर हम उदाहरण देखना चाहें तो हमारे पड़ोस में म्यांमार है, जहाँ पे अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वहाँ पे अभी भी जो मिलिट्री जनता का शासन है। तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया था सिविल जनता और मिलिट्री जनता क्या है, सब मैं सब समझा चुका हूँ। आगे चलते हैं और देखिए क्वेश्चन आ गया। अब अगर हम उसको मुन्नी मान लें तो इसको मुन्नी मान लेते हैं। और ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स के दिमाग में तरह तरह के क्वेश्चन उठते हैं उनको सपोर्ट करने के लिए। All this is so remote for me, मेरे लिए बड़ी दूर की बात है ये। Democracy all about rulers and governments, मतलब यहाँ पे हम रूलर्स की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट्स की बात कर रहे हैं, तरह तरह के डिक्टेटर्स, मिलिट्री रूल की बात कर रहे हैं। मैं छोटा सा हूँ, मेरे मतलब की बात नहीं है, मुझे गवर्नमेंट्स रूलर समझ में नहीं आते, तो इसलिए मेरे लिए मेरे पल्ले पड़ने वाली बात नहीं है, मेरे सर के ऊपर से जा रही हैं सारी बातें। तो वो कहता है कि can we talk about democratic classroom और डेमोक्रेटिक फैमिली। तो अब वो बच्चा ये कहता है कि क्या मैं जहाँ रहता हूँ, मैं जिन्हें समझता हूँ, मेरा जो सराउंडिंग है, मेरा जो एटमॉस्फेयर है, तो जैसे मैं फैमिली में रहता हूँ तो क्या वहाँ पे Democracy अप्लाई होती है, मैं क्लास में पढ़ता हूँ तो क्या वहाँ पे Democracy अप्लाई होती है, ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो जी हाँ, बिल्कुल, Democracy सिर्फ रूलर्स और गवर्नमेंट्स के लिए नहीं है। चैप्टर में खास खास लिखा गया है कि Democracy और डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर और डेमोक्रेटिक प्रोसेस हम गवर्नमेंट के अलावा डिफरेंट स्फेयर्स ऑफ लाइफ में अप्लाई कर सकते हैं। आप चैप्टर ट्यूटोरियल देख रहे हैं, वहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, या वेबसाइट में जाइए, वहाँ पे हमने इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। अब जैसे क्लासरूम का एग्जाम्पल दें तो जो मैडम लिंगदोह की जो क्लासरूम थी वो डेमोक्रेटिक क्लासरूम थी, बच्चे खुलकर क्वेश्चन कर रहे थे, पूछ रहे थे। यही Democracy है। Democracy में सबको बोलने का हक है, अपने विचार रखने का हक है। इसके बाद ये कार्टून है जो कि बहुत ही ईजिली अंडरस्टैंडेबल है। यहाँ पे मनी मनी आपको दिख रहा है, मनी बैग्स दिख रहे हैं। 2005 का ये कार्टून है, 17 मई। This cartoon was titled building democracy, मतलब Democracy का निर्माण, Democracy का बनना। और ये लैटिन अमेरिकन पब्लिकेशन में छपा था पहली बार। तो ये जो मनी बैग्स हैं ये क्या सिग्निफाई कर रहे हैं? Could this cartoon be applied to India? क्या इंडिया में अप्लाई होता है? तो देखिए भाई, मनी बैग तो सीधा सीधा ये बता रहा है कि Democracy में जो मनी पावर है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, और ये ड्रॉबैक है Democracy का कि ईमानदार लोग और poor people, uh, even can not dream of becoming leaders, winning elections. और ये इंडिया में बखूबी अप्लाई होता है। तो ये बीमारी इंडिया में भी है, खाली लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ में नहीं है। और लगभग लगभग हर डेमोक्रेटिक कंट्री में कुछ देखने को मिलता है कि लोग पैसों से वोट खरीदने की कोशिश करते हैं, पैसा बांटते हैं और गरीब जो लोग हैं, पुअर पीपल, वो इनके जाल में फंस जाते हैं और वोट ना चाहते हुए भी पैसे की लालच में इनको दे देते हैं। और सच माने तो इस प्रकार का चुनाव सही चुनाव नहीं कहला जा सकता। इसके बाद आगे चलते हैं और देखते हैं क्या है। ये कार्टून देखिए, सद्दाम हुसैन से ही रिलेटेड है। इस कार्टून में क्या लिखा गया है? इस कार्टून इज अबाउट इराक की इलेक्शन, जो हमने शुरू में देखा था, पहला जो कार्टून था। और यहाँ पे देखिए सद्दाम हुसैन का नाम भी है जो मैंने बताया था। तो उसका शासनकाल था वो उखाड़ फेंका था, ओवरथ्रोन मतलब हटा दिया गया था उसको पद से। और वो देखिए यहाँ पे जेल में मतलब बंद है। और what is the cartoonist saying, तो कार्टून बनाने वाला जो भी है वो क्या कहना चाहता है यहाँ पे। तो compare the message of this cartoon with the first cartoon. तो जो फर्स्ट कार्टून और इस कार्टून को हमें कंपेयर भी करना है, दोनों का मैसेज क्या है। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पे लोग खुश हैं, प्रसन्न हैं, वोटिंग बूथ बना हुआ है। और यहाँ पर जो स्लोगन है वो ये है कि one man and one vote. और यहाँ पे सद्दाम हुसैन जो 2003 में उखाड़ फेंका था और फिर ये छुप गए थे, इन्हें ढूंढ निकाला गया, जेल में डाला गया और 2006 में इन्हें फांसी चढ़ा दिया गया था क्योंकि ह्यूमन राइट्स अब्यूजेज और तमाम आरोप लगे थे इनके ऊपर। और ये कह रहे हैं, सद्दाम हुसैन भी कह रहा है डिक्टेटर कि I like better when I was, मुझे ये जो वन मैन वन वोट बहुत अच्छा लगता था। मतलब यहाँ भी देखिए वन मैन है और वन वोट है जब मैं रूलर था। तो यहाँ पे वन मैन वन वोट का मतलब ये है कि हर व्यक्ति यहाँ पे फ्री है वोट देने के लिए, मतलब एक व्यक्ति के पास एक वोट है और वो किसी भी व्यक्ति को वोट दे सकता है। मतलब जो 2005 में जो चुनाव कराए गए थे इराक में, वो मल्टी पार्टी इलेक्शंस थे, लोग किसी को भी वोट दे सकते थे, किसी भी दल को। और सद्दाम हुसैन कह रहा है कि मुझे ये वन मैन वन वोट तब अच्छा लगता था जब मैं रूलर था, यानी मैं ही वो व्यक्ति था। मतलब ये जो मैन यहाँ पे है मैं ही एक व्यक्ति था, मुझे ही सारे वोट मिलते थे। ये डिफरेंस दोनों के बीच में। यहाँ पे वन मतलब इंडिविजुअल पर्सन, वोट मतलब इंडिविजुअल वोट जो फ्री है किसी को देने के लिए। यहाँ पे वो फ्री नहीं है, वो कहीं ना कहीं डर कर, घबरा कर या डर्टी ट्रिक्स के सहारे उसके वोट्स को एक ही व्यक्ति को मिल जाता था। So here every vote going to one person, here every person is free to vote any one. इसके बाद हमें कंपेयर करने के लिए कहा गया, तो देखिए जो पहला कार्टून था जो ऊपर है ये वाला, तो देखिए इसमें जो 2005 में जो चुनाव कराए गए थे तो वहाँ पे Democracy स्टैब्लिश करने की कोशिश हो रही है और मिलिट्री यहाँ पे अपना एक रोल प्ले कर रही है, मतलब यहाँ पे एफर्ट्स हैं Democracy इंस्टॉल करने के लिए। और यहाँ वाला जो है, जो कार्टून हमने देखा है ये वाला पहला कार्टून मैंने आपको समझा दिया, और जो यहाँ जो कार्टून है वो ये दिखा रहा है कि जो पहला वाला कार्टून था उस कार्टून का रिजल्ट यहाँ देखने को मिल रहा है। वहाँ पे मिलिट्री स्टैब्लिश कर रही है Democracy को, और Democracy स्टैब्लिश करने की जो कोशिश है उसका नतीजा यहाँ कि यहाँ पे वोटिंग बूथ बना हुआ है, पोलिंग बूथ, लोग वोट दे रहे हैं डेमोक्रेटिकली, मल्टी पार्टी इलेक्शंस हो रहे हैं। So this cartoon is the result of the first cartoon. इसके बाद आगे चलें तो देखिए ये मुन्नी कुछ प्रश्न पूछ रही है, व्हाई टॉक अबाउट जिम्बाब्वे। हमने जिम्बाब्वे में जानू पीएफ पार्टी के बारे में पढ़ा था ना, रॉबर्ट मुगाबे के बारे में याद आ रहा है कुछ आपको कि नहीं आ रहा? नहीं आ रहा तो भाई जाके ट्यूटोरियल देखिए ना आप। तो इसमें कहा कि हम जिम्बाब्वे की ही बात क्यों करें, आ, इस तरह की रिपोर्ट्स, सिमिलर रिपोर्ट्स हमें अपने ही कंट्री से देखने को मिलती हैं, हम उनकी बात क्यों नहीं करते, हम जिम्बाब्वे का उदाहरण क्यों ले रहे हैं। तो देखिए यहीं पे साफ-साफ लिखा गया है कि 1980 में जिम्बाब्वे को इंडिपेंडेंस मिलती है और उसके बाद से वहाँ पर सिर्फ एक पार्टी रूल करती चली आ रही है, जानू पीएफ। और एक समय फ्रीडम फाइटर है रॉबर्ट मुगाबे, और ये जो रॉबर्ट मुगाबे हैं ये एक पॉपुलर लीडर थे, मतलब कि जनता उनको पसंद भी करती थी, उसके बावजूद भी वो इलेक्शंस के दौरान अनफेयर प्रैक्टिसेस का उन पर आरोप लगता था उनकी पार्टी पर। और 1980 से लेके बताइए 2017 तक ये व्यक्ति शासन करता रहा और मजबूरी में हटना पड़ा, मतलब he was forced out of office in 2017। तो एक पार्टी का शासन यहाँ पे भी है। तो इसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे कि हमारे देश में भी सुनने को मिलता है किसी प्रकार से चुनाव में धांधली वगैरह देखने को सुनने को मिलती है, ऐसे आरोप भी लगते हैं कि जो Media है it is controlled by the government. हालाँकि इन बातों में सच्चाई ज़्यादा होती नहीं है, बट इस तरह की रिपोर्ट्स देखने को मिलती हैं। और अगर हम एक पार्टी का शासन करें तो लगभग चौवन साल तक, तो 1947 से अगर हम टोटल ईयर्स जोड़ें चौवन साल कुछ दिन तक तो सिर्फ एक ही पार्टी का शासन हमारे यहाँ रहा। हमारे यहाँ लगभग एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर छोड़ दिया जाए तो अभी प्रेजेंट में फोर्टीन्थ प्राइम मिनिस्टर रूल कर रहे हैं, जिसमें से सिक्स प्लस दो बार एक्टिंग गुलजारी लाल नंदा, ये प्राइम मिनिस्टर कांग्रेस पार्टी से ही थे, जिसमें जवाहरलाल नेहरू हो गए, इंदिरा गांधी हो गई, राजीव गांधी हो गए। और अगर जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी के शासनकाल को जोड़ दिया जाए तो 27 प्लस में चला जाएगा। तो उसकी बात यहाँ पर की जा रही है कि चुनाव में धांधली के आरोप, डर्टी ट्रिक्स के आरोप तो और हरासमेंट के आरोप तो हमें इंडिया में भी सुनने और देखने को मिलते हैं। और जैसे जानू पीएफ पार्टी इसलिए फेमस थी कि काफ़ी ज़्यादा रॉबर्ट मुगाबे जैसे लोगों ने फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किया था। तो कांग्रेस का भी वही इतिहास है और उसी के बलबूते पे वो शासन काफ़ी लंबे समय तक उसने किया, वही फ़ायदा रॉबर्ट मुगाबे को भी मिला। आगे चलते हैं और ये कार्टून बहुत ही फेमस ये पिक है और ये है टैंक मैन। ये फ़ोटो जो है टैंक मैन से रिलेटेड है। अगर आप इंटरनेट पे सर्च करोगे तो आपको इसकी रियल पिक्स मिल जाएंगी। और देखिए इसके बारे में क्या लिखा गया, हाँ यहाँ पे Chinese government blocked free flow of information. देखिए चाइना में क्या है ना, एक पार्टी का शासन है और वहाँ पे प्रेस सेंसरशिप है, मतलब वहाँ पर जो Media है उसे खुलकर बोलने की आज़ादी नहीं है और जो चाइनीज़ पार्टी का जो वर्जन होता है, मतलब जो गवर्नमेंट चाहती है Media में वही चीज़ें निकल के आती हैं। तो Chinese government blocked free flow of information on the internet by placing restrictions on popular जैसे गूगल हो, याहू हो। तो अगर आप कोई कीवर्ड डालते हो, सर्च करते हो, तो जो यहाँ पर रिजल्ट आएंगे, अगर वो चाइनीज़ गवर्नमेंट की बुराई करते हुए होंगे, उसके खिलाफ होंगे, उसके क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन उसमें होगी, तो वही कीवर्ड डालेंगे तो आपको चाइना में वो रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलेंगे। वहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस हैं और Democracy में इस तरह के रिस्ट्रिक्शंस नहीं होते। The image of tanks and unarmed student remind the reader another major event in recent Chinese. तो चाइना में किसी घटना से रिलेटेड ये है, ये बताया गया है, तो उसके बारे में पता करिए। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ कि ये जो इंसिडेंट है वो 1989 का है। चाइना में प्रो डेमोक्रेटिक मूवमेंट चल रहे थे जिसमें स्टूडेंट्स ही ज़्यादातर पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो वो तियानआनमेन करके एक चौराहा है, बड़ा स्क्वायर, आप सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। आज भी जब 4 जून की जो उसकी जो एनिवर्सरी आती है, इस तरह के जो इवेंट्स हुए थे जब सड़कों पर अपने ही मतलब चाइना में आर्मी ने अपने ही देश के विद्यार्थियों के ऊपर, स्टूडेंट्स के ऊपर टैंक चलाने के लिए छोड़ दिए गए थे, जिससे कि ये जो प्रो डेमोक्रेटिक मूवमेंट है ये सप्रेस हो जाए। बहुत ही ब्रूचुअल सप्रेशन हुआ था, क्योंकि न्यूज़ छनकर खुलकर आती नहीं, इसलिए पता नहीं चला कि उसमें कितने लोगों की डेथ हुई। और इसी टैंक के बढ़ते हुए मतलब रोड्स खाली हो गई थी, लेकिन ये व्यक्ति शायद बाज़ार से कहीं से निकला था और ये टैंक के सामने आ जाता है, बल्कि इसके ऊपर चढ़ भी जाता है। जैसा इमेजेस में मतलब कुछ वीडियोज़ में देखने को मिलता है, कितना सच है, पर ये इमेज जो है अवार्डेड इमेज है और इस तरह से सामने आ जाता है। एक प्रकार से डिक्टेटरशिप, एंटी डेमोक्रेटिक फोर्सेस का विरोध करने का एक पर से एक इमेज, एक एग्जाम्पल है that the people don't like this kind of behaviour from the government. और देखिए यहाँ पे लिखा गया डू नो इविल, मतलब कोई भी शरारत मत करो, हम जो करना चाहते हैं हमें करने दो। और देखिए यहाँ पे याहू लिखा हुआ है, आपको अगर आप दिखाई दे रहा हो, देखिए याहू है, ये गूगल है और ये सिस्को है। अब इसके बारे में तो मुझे जानकारी नहीं है। तो ये सब टैंक के पहिए के रूप मतलब ये कुचलने का काम कर रहे हैं, रौंदने का काम कर रहे हैं Democracy को, यानी फ्री नहीं है। तो जब भी 4 जून की डेट आती है 1989 से रिलेटेड, आप देखिएगा उस समय चाइना में उस चौराहे पे ब्लॉकेड होता है और किसी को इकट्ठा होने की, मतलब उस स्क्वायर पे तियानानमेन स्क्वायर पर इकट्ठा होने की इजाज़त नहीं दी जाती। तो इस टैंक मैन की इमेज के बाद हम चलते हैं आगे और यहाँ पर ये देखिए फिर एक क्वेश्चन आ गया। I want to be in Lyngdoh madam's class, that sounds like a democratic classroom. तो भाई इसका आंसर बहुत ही ईजी है कि कोई भी बच्चा उस क्लासरूम में पढ़ना चाहेगा जहाँ का टीचर बच्चों को खुलकर क्वेश्चन आस्क करने की, डिबेट करने की, डिस्कस करने की इजाज़त देता है और बच्चों में घबराहट ना हो, they can ask and put forward their own opinion. यानी एक प्रकार से टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में बच्चों को भी इन्वॉल्व किया जाता है। Students are given their own participation, freedom to express their views regarding whatever is being taught in the class. तो एक डेमोक्रेटिक क्लास हुई, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब ही होता है कि debate, discussion, consultation, participation of maximum people, the stakeholders, ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो normally she will like, everyone will like this kind of class. कोई डिक्टेटर टीचर की क्लास तो पसंद करेगा नहीं। एनीवे आगे चलते हैं। तो यहाँ पर ये कार्टून देखिए, इस कार्टून में क्या पूछा गया है, हाँ ऊपर लिखा गया है कि this cartoon is from Brazil, Brazil का है, लैटिन अमेरिकन कंट्री है। और यहाँ पे डिक्टेटरशिप का लंबा इतिहास रहा है, जैसे मैंने ये आपको बताया था कुछ देर पहले, 1964 से लेके 1985 तक वहाँ पे कहीं ना कहीं मिलिट्री का और अनइलेक्टेड पीपल्स का रूल रहा। It is entitled the hidden side. अब यहाँ पे देखिए टर्म यूज़ हुआ है द हिडन साइड, मतलब छुपा हुआ पक्ष डिक्टेटर का, जो तानाशाह होते हैं उनका एक छुपा हुआ रूप जो शायद पब्लिक को खुलकर नज़र नहीं आता। या आप कह सकते हो कि अगर कोई डिक्टेटर रूल करने बैठता है तो उसका साइड इफेक्ट जो देखने को मिलता है वो क्या है। तो which hidden side does this cartoon depict, तो इस कार्टून में कौन सी हिडन साइड की बातचीत हो रही है, मतलब क्या पोर्ट्रे कर रहा है कार्टून। और is it necessary for every dictatorship to have a hidden side, तो क्या कोई भी डिक्टेटर बनता है तो क्या उसका एक हिडन साइड इस तरह का होना ज़रूरी है। और if possible find this out about the dictators including, तो यहाँ पर कुछ के नाम दिए गए हैं कि आप कुछ डिक्टेटर्स के बारे में स्टडी करिए, जैसे पिनोशे हैं और चिली के, और जेरुजेल्स्की हैं पोलैंड के, सानिया बादशाह हैं नाइजीरिया के, और फर्डिनेंड मार्कोस हैं फिलीपींस के। और चलिए कार्टून की तरफ चलते हैं। तो इस कार्टून का जो हिडन साइड है वो साफ आपको दिखाई दे रहा है कि छुपे हुए कंकाल नज़र आ रहे हैं। तो कोई भी डिक्टेटरशिप हो, डिक्टेटर के रूल के दौरान there are illegal killings of people, चाहे वो अपोजिशन के लोग हों, चाहे वो डिफरेंट आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग हों, चाहे वो हिटलर हो, चाहे वो मुसोलिनी हो। हिटलर जर्मनी के थे, इटली के मुसोलिनी था, स्टालिन तो रशिया के थे। बहुत बड़े तानाशाह हैं, सबके सब लोग रहे हैं, इतिहास में जाने जाते हैं, आप इनके बारे में जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं। लाखों लोगों के मौत के जिम्मेदार हैं ये लोग। तो लार्ज किलिंग्स देखने को मिलती हैं, मास किलिंग्स देखने को मिलती हैं, यही इनका हिडन साइड है। लोग गायब हो जाते हैं, पता नहीं चलता कहाँ चले जाते हैं। This is the hidden side. यानी एक प्रकार से जो डिक्टेटोरियल रूल होता है, इट इज़ ब्लड स्टेन्ड, मतलब खून से सना हुआ रूल होता है। और हर डिक्टेटर के कार्यकाल में ये कहीं ना कहीं हिडन साइड देखने को मिलती है।
कि लोगों के सामने तो अपने आप को अच्छा पोर्ट्रे करने की कोशिश करते हैं, but behind this portrayal of good rule या आप प्रोपेगेंडा उसे कह सकते हो, such kind of activities take place. और आप भी तो अपने क्षेत्र का जो एमपी है, जो विधायक है, है ना, आपस में लोग बात करते हैं कि इनकी जो रियल लाइफ है वो देखने को नहीं मिलती हम लोगों को। पब्लिक में लोग सफ़ेद कुर्ता सफ़ेद पैजामा पहन के अच्छे अच्छे नजर आते हैं, but they have their hidden activities also. तो उसकी बात यहाँ पे हो रही है। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा गया था कि क्या एक डिक्टेटर के लिए हिडन साइड का होना ज़रूरी है? तो हम ये कह सकते हैं कि डिक्टेटर का मतलब ये है कि वो जो कहे वही लोग फॉलो करें, तो वो इस रूल का सहारा एक अच्छा शासन चलाने में कर सकता है। He does not need, she does not need to have such kind of hidden sides, they can rule good also. लेकिन generally unfortunately it is found that कि इतिहास एक गवाह है कि जो डिक्टेटोरियल रूल्स रहे हैं they have this hidden side, the torturing and killing and execution of people who are dissidents, that is the dictator takes them against their ideology और द गवर्नमेंट। उदाहरण के लिए चिली में जो एक कम्युनिस्ट रूलर थे मिस्टर सल्वाडोर अलेंदे, उनकी सरकार को उखाड़ फेंका था और उसके बाद जब मिस्टर पिनोशे गद्दी पर बैठे तो उन्होंने कम्युनिस्टों को पनिश करना शुरू किया, उनको एक्सिक्यूट करना शुरू किया। तो इस तरह से देखने को मिलता है कि जो उनके आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले लोग नहीं होते हैं, जनरली डिक्टेटर्स उन्हें पनिश करते हैं। यानी ह्यूमन राइट्स एब्यूजेस वायलेशंस, ये एक हिडन साइड है जो हमें देखने को मिलती है। इसके बाद आगे चलते हैं और देखते हैं कि क्या कार्टून, देखिए क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, what would have happened if India was not a democracy. अब देखिए ये क्वेश्चन जो है इसके डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स मिल सकते हैं कि अगर इंडिया में डेमोक्रेसी ना होती तो क्या होता, क्या हम लोग एक रह पाते, मतलब क्या इंडिया एक यूनाइटेड इंटीग्रेटेड कंट्री जो आज हमें देखने को मिलता है वो हो पाता। तो देखिए India is a country with a lot of diversity, Bharat विविधताओं का देश है, तरह तरह के रिलीजन, लैंग्वेज, इतनी सिटी के लोग यहाँ पे रहते हैं, डिफरेंट कस्टम्स, कल्चर, रीति रिवाज, थोड़ी थोड़ी दूर पे बोलियाँ बदलती नज़र आती हैं। तो इस तरह की डाइवर्सिटी में अगर हम सबको बोलने का, अपने अपने विचार रखने का मौका देंगे तो आपस में कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, डायलॉग्स से बातचीत को सुलझाया जा सकेगा। मतलब यहाँ पर हम फोर्स का यूज़ ना कर कर सबको बोलने का, अपने विचार रखने का, अपने धर्म को मानने का, अपनी कल्चर को मानने का, अपनी लैंग्वेज बोलने का, सबको रिस्पेक्ट करेंगे, सबको मौका देंगे, सबको अकोमोडेट करके चलेंगे, तो वो देश एक रहेगा। तो डेमोक्रेसी ये सारी चीज़ें लोगों को देती है। हमारे देश में भी ऐसा ही है, हमारा देश एक सेकुलर कंट्री है, डेमोक्रेटिक कंट्री है, एक रिपब्लिक भी है, मतलब यहाँ पे किसी भी किंग और क्वीन का शासन नहीं है। इसकी वजह से यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स होते नहीं हैं, होते हैं तो उन्हें हम आसानी से सुलझा लेते हैं। लोगों की जो मांग होती है सरकार उन्हें मानती है, उनसे रिलेटेड कानून बना सकती है, व्यवस्था कर सकती है। और जब आप क्लास टेंथ में जो फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप पॉलिसी ऑफ अकोमोडेशन के बारे में भी पढ़ेंगे, किस प्रकार से डेमोक्रेसी का एक फीचर है ये। इसलिए Democracy अगर यहाँ पे ना होती तो हो सकता है कि हमारी जो डाइवर्सिटी इसकी वजह से बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता, देश टूटने की कगार पर भी पहुँच सकता था। मतलब there can be different answers, but it is certain that democracy has helped India remain united as a single nation. आज भी हमारे यहाँ लैंग्वेज इशू पे कॉन्फ्लिक्ट है। जो हमारे जो दक्षिण के राज्य हैं और जो हमारे नॉर्दर्न स्टेट्स हैं, उनके बीच में कोई भी एक कॉमन नेशनल लैंग्वेज पे एक कंसेंसस नहीं बन पा रहा है। जो दक्षिण के राज्य हैं वो हिंदी से घृणा करते हैं, नॉर्दर्न स्टेट्स के लोग जो दक्षिण की जो द्रविड़न लैंग्वेजेस हैं उन्हें नहीं बोलते हैं। यही वजह है कि इंडिया में कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है। तो है ना कॉन्फ्लिक्ट इसको लेके, लेकिन फिर भी हमारा देश एक है, just because of democratic features that our constitution gives fundamental rights to all citizens of India. और वैसे भी अगर हम इस बुक का सहारा लें तो इसमें हमने देखा है कि एक अकाउंटेबल गवर्नमेंट हमें मिलती है, मतलब अकाउंटेबल गवर्नमेंट Democracy में मिलती है, और क्वालिटी डिसीजन मेकिंग होता है, और Democracy जो है it enhances the dignity of citizen. हम ये कारण भी यहाँ पे गिना सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको सारे पॉइंट्स अच्छे अच्छे मिल जाएंगे। इसके बाद आगे चलते हैं तो यहाँ पे कार्टून दिया गया है और इसमें क्या हमें करना है, देखिए यहाँ पे दिया गया है कि this cartoon was published in Canada. तो आप उत्तर अमेरिका के ऊपर देखें कनाडा मिल जाएगा। और पार्लियामेंट्री इलेक्शंस वहाँ पे 2004 की बात हो रही है, हो रहे थे उस समय कार्टून छपा था। तो कार्टूनिस्ट क्या है, एवरीवन, मतलब हर एक कोई इंक्लूडिंग द कार्टूनिस्ट जो है वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वहाँ पे लिबरल पार्टी, मतलब वहाँ पे दो पार्टियाँ ही मुख्य हैं, तो लिबरल पार्टी का ही शासन वहाँ पे देखने को मिलेगा दोबारा। लेकिन व्हेन द रिजल्ट्स केम, जब दोबारा रिजल्ट्स निकल के आए तो लिबरल पार्टी हार चुकी थी। तो ये कार्टून आपको देखना है और आपको बताना है कि क्या यहाँ पर जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो अगेंस्ट Democracy हैं या फॉर Democracy हैं। तो चलिए देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये मतलब कार्टूनिस्ट हम मान लेते हैं कि हर व्यक्ति जो सोच रहा था वो यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है कार्टूनिस्ट कि we voters are angry and we are not going to take it any more. तो देखिए लोकतंत्र में हम सरकार को पसंद करते हैं नहीं करते हैं, इसका अधिकार होता है। तो ये तो आर्गूमेंट जो है फॉर Democracy हो जाएगा। The liberals have been arrogant, अब हम यहाँ पे खुलकर विचार कर रहे हैं कि हमारी सरकार ने कैसा काम किया, तो ये भी फॉर Democracy हो जाएगा। They have broken our trust in government, तो हमने सरकार को वोट देकर सरकार बनाई हमने और उसने सरकार ने हमारा भरोसा तोड़ दिया। तो अगर हम देखें ये कि व्यक्ति इस तरह से सोच रहा है तो सोच तो डेमोक्रेटिक है, मतलब वो बदल सकता है उसको, लेकिन सरकार इसकी उम्मीद पर खरी नहीं उतरी। इससे ये पता चलता है कि जो सरकार की जो अकाउंटेबिलिटी है वो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बनी रही है, तो फॉर Democracy हो जाएगा। दे स्टोल आवर मनी, उन्होंने हमारा पैसा भी चुराया। तो अब यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ठीक से काम नहीं कर रही, मतलब गवर्नमेंट डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड है but it is not able to fulfil the dreams of the people. तो एक खुलकर एनालिसिस गवर्नमेंट का हो रहा है, it is for democracy. So on June 28, यानी जो 28 जून को जब होंगे Elections we are going to do what Canadians do best. तो हम वो करने जा रहे हैं जो कैनेडियंस सबसे बेस्ट कर सकते हैं। तो सीधी सी बात है, इलेक्शंस के दौरान कनाडा एक लिटरेट कंट्री है, people are free to elect to vote. तो हर कैनेडियन क्या वो समझता है कि किसको वोट करना चाहिए, बेस्ट किसे समझता है, वो उसको वोट दे सकता है। This is the opportunity given to the every Canadian people, every Canadian citizen. तो वही चीज़ है कि कैनेडियन सबसे बढ़िया क्या कर सकते हैं इलेक्शंस के दौरान, अपना वोट किसको दे सकते हैं, हमें फ्रीडम मिली है वो हम करेंगे। तो we are going to vote them back. अब देखिए यहाँ पर ही ये क्वेश्चनेबल है कि we are going to vote them back in. तो अगर हम इसे फॉर Democracy माने तो ये कहेंगे कि भाई Democracy में हर वोटर को अपने लीडर्स चुनने का अधिकार होता है। अगर इतना कुछ गड़बड़ होते हुए अगर वो दोबारा उस सरकार को लेके आना चाहते हैं तो every voter has the right. Voters को ये अधिकार है कि वो उस गवर्नमेंट को दोबारा ला सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कैसी भी हो उसे चुनते लोग ही हैं। लेकिन यहाँ पर हम ये भी कर सकते हैं कि it is unfortunate that the, the, the person here, the cartoonist is not able to convince himself that we should change the government. तो यहाँ पर एक माइंड सेट की बात हो रही है कि ये खुश भी नहीं है फिर भी उसी सरकार को वापस लेके आना चाहते हैं। तो सोच तो डेमोक्रेटिक है, वोट देने का अधिकार मिला हुआ है, सरकार को दोबारा ये लेके आ रहे हैं, तो हम इसे अगेंस्ट Democracy तो नहीं कह सकते, फॉर Democracy ही हम कहेंगे। दैट इज़ जो गवर्नमेंट है दोबारा वो लोगों की मदद से ही आएगी। लेकिन इतना कुछ देखने के बाद ऐसा लगता है कि एक गवर्नमेंट में चेंज देखने को मिलना चाहिए। वैसे भी जो हम ये बात कर रहे हैं यहाँ की कनाडा की, तो यहाँ पे लिबरल पार्टी का ही शासन लंबे समय तक रहा है। आगे चलते हैं तो हम देखते हैं यहाँ पे ये लास्ट कार्टून है और इस कार्टून में क्या पूछा गया है। इस कार्टून में लिखा गया है, हमारे देश के एक बहुत ही फेमस कार्टूनिस्ट रहे हैं आर के लक्ष्मण। वो अब नहीं है, जीवित नहीं है। टाइम्स ऑफ इंडिया में इसके कार्टून छपा करते थे इनके। और इसमें लिखा गया है, मतलब एक कमेंट है जो कार्टूनिस्ट करता है कि जो सेलिब्रेशंस हैं फिफ्टी इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस, मतलब भारत के स्वतंत्र होने के बाद पचास साल पूरे होने की वर्षगांठ पर गोल्डन जुबली एक प्रकार से मनाई जा रही है। तो तरह तरह के समारोह होते हैं, कार्यक्रम होते हैं। तो how many images on the wall do you recognise, तो इसमें से कितनी इमेजेस आप पहचान पा रहे हैं, और do many common people feel the way. तो इसमें दो क्वेश्चन पूछे गए, एक तो इसमें से जो इमेजेस दी गई उनको पहचानना है, और दूसरा कहा गया है कि इस कार्टून में जो कुछ भी दिखाया गया है तो क्या एक कॉमन मैन, देखिए यहाँ पे जो आर के लक्ष्मण थे मैं बता रहा हूँ ये है, तो एक कॉमन मैन के रूप में वो बन के आते थे, हर कार्टून में रहते थे, और एक आम आदमी किस तरह से एक सोच रखता है, देखता है, समझता है चीज़ों को, तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सो रहे हैं और प्रोग्राम चल रहा है। तो हमको इस कार्टून में ये बताना है कि क्या आम आदमी इसी तरह से फील करता है जो इस कार्टून में दिखाया गया है, the way the common man in this cartoon does. तो देखिए कार्टून में कौन-कौन है। देखिए ये तो है जवाहरलाल नेहरू, यह है लाल बहादुर शास्त्री, यह है गुलजारी लाल नंदा, ये दो बार एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। इसके बाद ये हो गए आपके मोरारजी देसाई, ये हो गए चौधरी चरण सिंह, ये इंदिरा गांधी हो गई, ये राजीव गांधी हो गए इनके पुत्र, ये हो गए विश्वनाथ प्रताप सिंह, ये हो गए चंद्रशेखर, ये हो गए नरसिम्हा राव, और ये हो गए देवगौड़ा जी जो कि अभी जीवित हैं, और ये हो गए अटल बिहारी वाजपेयी।
जो फेमस है अपने एक छोटे कार्यकाल के दौरान, यानी उनकी एक जो सरकार है वो तेरह दिन की या सोलह दिन की आप कह सकते हो थी, फिर तेरह महीने रही और फिर उसके बाद ये पाँच साल तक उन्होंने शासनकाल अपना पूरा किया। और अभी जो प्राइम मिनिस्टर इस वीडियो को बनाए जाने तक फोर्टीन प्राइम मिनिस्टर, और वो भी सेकेंड टाइम चुनकर आए हैं। जैसे हमने देखा था लिबरल पार्टी दोबारा लाई गई तो बीजेपी है, उसे दोबारा लेके आए लोग डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड, वो भी पूर्ण बहुमत के साथ। तो mister Modi the prime minister when the video is being made. अब आते हैं इसमें जो मैसेज है, तो देखिए सेलिब्रेशंस हो रहे हैं तो इसमें तरह तरह की बातें हो रही हैं, यूनिटी की बात हो रही है, Democracy की बात हो रही है, secularism, equality, industrial growth, economic progress, trade, foreign collaboration, export increase. अब इन सबसे कॉमन मैन का कोई लेना देना होता नहीं है। इसके अलावा जो passenger cars, computers, mobile phones, इसके अलावा कितनी तरक्की हमने की है, और फिर जो पॉवर्टी है रिमूव करने की बात ही चोरी, drinking water, safe drinking water है, शेल्टर है, फूड है, तो लोग इस पर वादा करते रहते हैं लेकिन उतना कर नहीं पाते हैं। तो आम पब्लिक इसमें कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेने वाली नहीं है। लेकिन फिर भी हाथ में ये झंडा है, इसका मतलब ये है कि the citizen of India love India but they are not happy with the leaders. एक आम आदमी, गरीब आदमी है, उसके सिचुएशन में कोई चेंज जब देखने को नहीं मिलेगा, उसकी कंडीशन कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा बेटर नहीं हो रही जिसमें गवर्नमेंट का हाथ हो, तो वो इंटरेस्ट भी नहीं लेगा। अगर देखा जाए तो पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी को बच्चे स्कूल में जो कार्यक्रम वगैरह हो जाते हैं, इसके अलावा कितनी भाषणबाजी टीवी में होती रहती है, प्रोग्राम आते रहते हैं, लोग एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम देखना पसंद करते हैं, पर इसको इतना इंटरेस्ट इसमें नहीं लेते। तो कॉमन पीपल या मैं ही हूँ, हम भी इसी तरह से फील करते हैं। We are not interested in such kind of programs, क्योंकि हमारे हमारे लीडर्स ऐसा लगता है कि हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं, हमने जिन चीज़ों के लिए उनको चुन के भेजा है वो पूरा नहीं कर पाए। अभी देखिए मैं जो कार्टून बना रहा हूँ उसमें बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हमारे पार्लियामेंट में देखने को मिले, और किस प्रकार से दो दिन पहले ही जो पार्लियामेंट है वो जो राज्यसभा हो चाहे लोकसभा हो, उसका जो सेशन है मानसून सेशन, उसे कर्टेल किया गया, कम किया गया, टेबल पे चढ़ गए लोग। और यहाँ तक कि जो वाइस प्रेसिडेंट जो कि जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी होते हैं राज्यसभा के, वो बेचारे ही ब्रेक डाउन आल्सो। तो देख के किस प्रकार से लीडर्स बिहेव कर रहे हैं, इस तरह से इनडिसिप्लिन उन्होंने दिखाया पार्लियामेंट में। मीन्स वो मजाक बना देते हैं लोगों के विश्वास का। इसके बाद कोई कार्टून तो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन एक क्वेश्चन है कि in my village the Gram Sabha never meets, is that democratic? No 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 no. जो ग्राम सभा है और जो नियम है नियमावली के अनुसार कम से कम साल में दो बार छः छः महीने पे उसे मीट करना चाहिए। अगर वो नहीं मीट करती है, खाली कागज़ पे दिखा दिया जाता है, तो अनडेमोक्रेटिक होगा, क्योंकि ग्राम सभा और ग्राम सभा से जो प्रधान चुना जाता है, मतलब जो मुखिया होता है, उसकी जिम्मेदारी बनती है कि ग्राम सभा को कम से कम दो बार बुलाए। अब ग्राम सभा क्या होती है, सारी चीज़ें आप क्लास टेंथ में पढ़ोगे या आप जाके ट्यूटोरियल देखें जो हमने बनाए हुए हैं, उसमें हमने ग्राम पंचायत के बारे में आपको बताया हुआ है। तो एनीवे, इसके बाद ये Cartoonns तो अब शायद मेरे ख्याल से नहीं है यहाँ पे, और आप वेबसाइट विजिट कर लीजिएगा, उसमें हर कार्टून की पिक भी दी गई है, उसको एक्सप्लेन भी किया गया है। फिर भी अगर क्वेश्चन मन में रहता है या आपको लगता है कि मैंने एक्सप्लेन नहीं किया, कुछ आपके माइंड में है, तो आप ज़रूर लिखिए कमेंट बॉक्स में, हम ज़रूर आपको रिप्लाई करेंगे। तो ये ट्यूटोरियल यहीं पे ख़त्म होता है। And thank you for watching the video. See you in the next video. Till then keep watching, keep learning.